नमस्कार, नागपुर हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं नागपुर की विविध हलचल पर।
कारगिल युद्ध के हीरो और परमवीर चक्र विजेता सूबेदार मेजर योगेंद्र सिंह यादव शुक्रवार को शहर के बजेरिया परिसर स्थित वंदे मातरम उद्यान के उद्घाटन के लिए आमंत्रित किए गए थे। समारोह से पहले उन्होंने मनपा मुख्यालय में शहर के पत्रकारों से बातचीत की। उन्होंने 1999 कारगिल युद्ध में अपनी भूमिका से संबंधित कई सवालों के जवाब दिए। 18 ग्रेनेडियर्स रेजिमेंट के सूबेदार मेजर योगेंद्र सिंह यादव जुलाई 1999 में द्रास सेक्टर में टाइगर हिल पुनः कब्जा करने के ऑपरेशन में भारतीय सेना के घातक प्लाटून के सदस्य थे। मात्र 19 साल की आयु और ढाई साल के अनुभव के बावजूद अत्यंत विपरीत परिस्थितियों में उन्होंने दुश्मनों का अदम्य साहस के साथ सामना किया। दुश्मन की जवाबी कार्रवाई के दौरान उनका शरीर कई गोलियों से छलनी हो चुका था और वे गंभीर रूप से घायल हो चुके थे, लेकिन फिर भी भारतीय थल सेना और ग्रेनेडियर्स रेजिमेंट की गौरवशाली परंपरा को कायम रखते हुए उन्होंने असाधारण सूझबूझ और वीरता दिखाई। केवल एक हैंड ग्रेनेड और दुश्मन से छीने हुए मशीन गन से उन्होंने दुश्मन की पूरी प्लाटून को उलझाए रखा, यहाँ तक कि भागने पर मजबूर कर दिया। इस कार्रवाई के लिए उन्हें भारत सरकार के सर्वोच्च बहादुरी पुरस्कार परमवीर चक्र से नवाजा गया। महामेट्रो के रीच टू में गड्डी गोदाम परिसर में गुरुद्वारे के निकट रेलवे ब्रिज पर चार स्तरीय परिवहन प्रणाली का ब्रिज तैयार किया जा रहा है। रेलवे ट्रैक के ऊपर भारी भरकम ब्रिज के ढांचे का निर्माण करना बेहद कठिन और चुनौतीपूर्ण कार्य होने के बावजूद महामेट्रो ने गुरुवार की रात को 800 टन वजनी ब्रिज के स्टील के ढांचे के निर्माण का कार्य सफलतापूर्वक कर एक नया इतिहास रच दिया है। भारतीय रेल लाइन पर 800 टन वजनी गर्डर की स्थापना कर महामेट्रो ने एक नया और अनोखा रिकॉर्ड बनाया है। उल्लेखनीय है कि देश में पहली बार शहरी क्षेत्र में 1650 टन वजन क्षमता का ब्रिज निर्माण किया जा रहा है। यह मेट्रो गड्डी गोदाम गुरुद्वारा में एक चार स्तरीय परिवहन प्रणाली का निर्माण कर रहा है, जो तकनीक रूप से बहुत कठिन और चुनौतीपूर्ण माना जाता है। इतना बड़ा और चुनौतीपूर्ण निर्माण कार्य निश्चित रूप से रिकॉर्ड बुक्स में दर्ज किया जाएगा। गर्डर लॉन्च होने पर अनोखा रिकॉर्ड बनाया गया। स्थापित किए गए 800 टन वजनी स्टील गर्डर में बत्तीस हजार high strength friction grip bolt का उपयोग किया गया है और पूरी संरचना के लिए अस्सी हजार बोल्ट का उपयोग किया जाएगा। जमीन से स्टील गर्डर की वर्तमान ऊंचाई 32 मीटर है। Nagpur मंडल मध्य रेल ने खानपान नीति के अभिनव विचारों के तहत Nagpur स्टेशन पर रेस्टोरेंट ऑन व्हील्स की स्थापना की है। रेस्टोरेंट को एक अनुपयोगी रेल कोच का उपयोग करके बनाया गया है, जो Nagpur स्टेशन में एक ऐतिहासिक भोजनालय बन गया है।
रेल पर लगे रेस्टोरेंट कोच Nagpur स्टेशन के बाहर स्थित है। कोच को एक सटीक रूप प्रदान किया गया है। कोच को सजाते समय Nagpur शहर के महत्वपूर्ण बिंदुओं पर भी विचार किया गया है। कोच के मूल रंग और डिजाइन को बनाए रखा गया है। रेस्टोरेंट एक डिजाइन स्थान होगा जो भोजन करने वालों को एक अनूठा अनुभव प्रदान करेगा और कोच के अंदर 40 संरक्षकों को समायोजित करेगा। रेस्टोरेंट के इंटीरियर को इस तरह से सजाया गया है कि यात्रियों के साथ साथ जनता भी रेल थीम वाली सेटिंग में भोजन करने के अनुभव का आनंद ले सके। उत्तर, दक्षिण महाद्वीपीय और अन्य व्यंजन उपलब्ध होंगे और रेस्टोरेंट यात्रियों और आम जनता के लिए भी चौबीसों घंटे खुला रहेगा। रेस्टोरेंट में सरकार द्वारा जारी किए गए सभी कोविड 19 दिशा निर्देशों का पालन किया जाएगा। मंडल रेल प्रबंधक ऋचा खरे, मध्य रेलवे Nagpur मंडल ने Nagpur स्टेशन पर रेस्टोरेंट ऑन व्हील्स का निरीक्षण किया और प्रकल्प की सराहना की। आर्यनगर एनआईटी गार्डन में आर्यनगर कराटे एसोसिएशन की ओर से प्रमाण पत्र वितरण का कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस अवसर पर पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा, भाजपा उत्तर मंडल अध्यक्ष संजय चौधरी मुख्य अतिथियों के तौर पर उपस्थित थे। कुकरेजा ने अपने संबोधन में मेधावी छात्रों को पढ़ाई के साथ साथ खेलकूद में भी आगे आने की अपील की। कुकरेजा और चौधरी के हस्ते बच्चों में प्रमाण पत्र वितरित किए गए। इस कार्यक्रम में प्रभाग अध्यक्ष खुशाल डोईफोड़े, आकाश जत्ताले, योगेश वरुटकर, रविंद्र वाघमारे, संपतराव चौधरी, ठाकरे, पोटे, संजय जाधव, प्रशांत वाघ व अन्य स्थानीय नागरिकगण उपस्थित थे। महात्मा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हिंदी विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर रजनीश कुमार शुक्ल ने कहा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 भारत को आत्मनिर्भर बनाने का सपना साकार करेगी। शुक्ल ने यह बात महात्मा गांधी फ्यूजी गुरुजी सामाजिक कार्य अध्ययन केंद्र एवं स्वदेशी जागरण मंच विदर्भ प्रांत के संयुक्त तत्वावधान में 3 फरवरी को आयोजित राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के परिप्रेक्ष्य में आत्मनिर्भर भारत हेतु स्वावलंबी शिक्षा विषयक संगोष्ठी की अध्यक्षता करते हुए कही। उन्होंने नई शिक्षा नीति के विभिन्न पहलुओं की चर्चा करते हुए कहा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति के लागू होने से बड़े पैमाने पर रोजगार सृजन होगा और हम औरों को भी सहारा दे सकेंगे। यह आज के परिप्रेक्ष्य में स्वावलंबन एवं आत्मनिर्भरता को जागृत करने वाली नीति है, जो मुख्य रूप से युवाओं को ध्यान में रखकर तैयार की गई है। भारत को विश्वगुरु के रूप में स्थापित करने की क्षमता इसी नीति में है। युवाओं को अंतर्विषयक अध्ययनों द्वारा स्वावलंबी बनाने को लेकर अनेक महत्वपूर्ण प्रावधान इस नीति में विद्यमान है। मुख्य वक्ता के रूप में स्वदेशी जागरण मंच के स्वावलंबी भारत अभियान के संयोजक सतीश कुमार ने कहा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति में भारतीय दृष्टिकोण का समग्र समावेश किया गया है।
जेसीआई Nagpur मेट्रो ईपीएस प्रशिक्षण संगोष्ठी की दो दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया गया। जोन ट्रेनर और पूर्व राष्ट्रीय समन्वयक मल्टीलोम ट्रेनिंग जीएफएम आनंद शर्मा ने इसमें कई कौशल सिखाए। कार्यशाला में 25 से अधिक सदस्यों ने भाग लिया। इस कार्यक्रम में अध्यक्ष जेसी निताली तागड़े, लोकेश नांदेड़कर, सचिव जेसी लकीशा कुंदन, कोषाध्यक्ष जेसी विजय कुमार, उपाध्यक्ष JC Aarti Raut, JC Rajbodhi, JC Mamta Karade, JC Prashant Ninave, JC Lalita Tagade, निदेशक JC Vijayalakshmi Hazare, JC Suvarna Manekar, JC Jyoti Lingayat, JC Usha Gingule, JC Rajendra Wadyalkar, JC Kirti Belkar, JC Amol Khobragade की उपस्थिति रही। विशिष्ट अतिथि के तौर पर उषा नांदेड़कर, पूर्व अध्यक्ष जेसी प्रीति प्रधान, जेसी लक्ष्मीकांत, जेसी भोसकर उपस्थित थे। विठ्ठल रुक्मिणी मंदिर श्री संत उपासराव महाराज मठ जागनाथ बुधवारी का अध्यक्ष सर्वानुमति से सुनील डोमाजी लारोकर को नियुक्त किया गया है। देवस्थान के सचिव पद पर प्रभाकर रघुनाथ पारधी की नियुक्ति की गई है। देवस्थान के पुराने अध्यक्ष पुंडलिकराव पारधी ने अपने पद से इस्तीफा दिया। समाज बंधुओं की सभा में मधुकर कटारे, प्रताप लारोकर, अमृतराव पारधी, अशोक लारोकर, अशोक कटारे, राजेश लारोकर, श्रीकांत डोईफोड़े, राजकुमार तुमाने, शैलेश पारधी आदि उपस्थित थे। नवनियुक्त अध्यक्ष सुनील लारोकर ने कहा कि वे वर्ष भर मंदिर में विभिन्न धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन करेंगे। पूर्व स्थायी समिति अध्यक्ष वीरेंद्र कुकरेजा की तीन दशमलव पचहत्तर करोड़ की निधि से तैयार हो रहे शंभूनगर पुलिया का वीरेंद्र कुकरेजा व उत्तर मंडल अध्यक्ष संजय चौधरी ने आज जायजा लिया। साथ ही नारा एवं अन्य रिहायशी इलाकों की समस्याओं को अविलंब सुलझाने के लिए जमादार व ठेकेदारों को संबंधित निर्देश दिए गए। इस अवसर पर आकाश जटाले, शरद सातपुते, सुरेंद्र वाघमारे सहित परिसर के नागरिकगण उपस्थित थे। एमआरआईडीसी द्वारा कड़बी चौक से गोलीबार चौक तक ओवरब्रिज बनाया जा रहा है। कड़बी चौक से पहलवान बाबा दरगाह गार्ड लाइन तक करने की मांग को लेकर मोमिनपुरा की जनता व एआईएमआईएम ने जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपा। पुलिया को लेकर जनता में तीव्र आक्रोश है। मोमिनपुरा ओवरब्रिज को जल्द से जल्द रद्द करने की मांग मोमिनपुरा की जनता कर रही है। मोमिनपुरा ओवरब्रिज बन जाने से ओवरब्रिज के नीचे असामाजिक तत्व सक्रिय हो जाएंगे और कई लोग बेरोजगार होंगे। ओवरब्रिज को कड़बी चौक से गार्ड लाइन तक करने की मांग मोमिनपुरा की जनता ने की है। एआईएमआईएम ने पत्र में कहा कि मांग पूरी न होने पर तीव्र आंदोलन किया जाएगा। इस अवसर पर सलाउद्दीन अंसारी, इसहाक अंसारी, शफी कुनबी खान, मास्टर सलाम, मोहम्मद शब्बीर शम्मी, डॉक्टर मोहम्मद इशरत, मोहम्मद मजहर, नासिर खान, जावेद अख्तर, जुल्फ़िकार अहमद शानू, शाहिद रंगूनवाला, वकार अंसारी, मोहम्मद मुजफ्फर अंसारी, ऐफाज पटेल, उत्तर Nagpur अध्यक्ष नसीम अख्तर, वसीम खान, रिजवान अंसारी, इरशाद अंसारी, इकराम खान, आबिद भाई, शारिक जमाल आदि कार्यकर्ता और पदाधिकारीगण उपस्थित थे।
आज 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के सभी नागरिकों का कोविशील्ड का टीकाकरण Nagpur महानगर पालिका के साथ साथ सरकारी केंद्रों पर होगा। टीकाकरण का समय शाम के पाँच बजे तक होगा। टीकाकरण के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों पद्धतियों से पंजीकरण किया जा सकता है। इसी तरह ड्राइव इन वैक्सीनेशन केंद्रों पर भी 15 वर्ष और 45 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिकों को कोविशील्ड के जरिए टीकाकरण किया जाएगा। यह जानकारी चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। इसी तरह 15 प्लस और 45 प्लस आयु वर्ग के नागरिकों के लिए कोवैक्सीन का पहला और दूसरा dose medical college doctor Baba Saheb Ambedkar अस्पताल कामठी रोड व स्वर्गीय प्रभाकर दटके मनपा महाल रोग निदान केंद्र, एम्स आइसोलेशन अस्पताल इमामबाड़ा, इंदिरा गांधी अस्पताल गांधीनगर, मनपा स्त्री अस्पताल पाचपावली और प्रगति हॉल दिगोरी में उपलब्ध है।
हाल ही में केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा संसद में बजट 2022 पेश किया गया। इस बजट को संतुलित और कल्याणकारी बताते हुए शहर के विभिन्न व्यापार संगठनों के प्रतिनिधियों ने प्रतिक्रियाएं दी। सीए साकेत बागड़िया ने कहा कि प्रधानमंत्री गतिशक्ति राष्ट्रीय मास्टर प्लान में शामिल बुनियादी ढांचे के विकास और कृषि क्षेत्र के उत्थान के लिए अमल में लाई जा रही योजनाओं का जिक्र किया गया है। अतः ये एक संतुलित बजट है। 9.2% की अनुमानित जीडीपी वृद्धि के साथ ऊर्जा क्षेत्र और जलवायु परिवर्तन में पहल एक स्वागत योग्य कदम है। हालांकि बजट से बहुत अधिक उम्मीद की गई थी, लेकिन फिर भी मौजूदा हालातों को देखते हुए एक संतुलित बजट पेश किया गया है। वहीं दूसरी ओर रोकड़े ज्वेलर्स के डायरेक्टर राजेश रोकड़े ने कहा कि ज्वेलरी इंडस्ट्री के विशेषज्ञों को बजट में गोल्ड पर इंपोर्ट ड्यूटी कम होने की आशा थी, लेकिन इस मुद्दे पर केवल निराशा ही हाथ लगी है। फिर भी अच्छी बात यह है कि कोई नए प्रतिबंध या टैक्स नहीं लगाए गए हैं, इसलिए कुछ कमियों के बावजूद कुल मिलाकर इस बजट को एक संतोषजनक बजट कहा जा सकता है। हाल ही में घोषित केंद्र सरकार के बजट 2022 पर प्रतिक्रिया देते हुए भाजपा के प्रदेश प्रवक्ता पैनालिस्ट चंदन गोस्वामी ने कहा कि किसानों और आम नागरिकों के लिए बजट में कई सकारात्मक निर्णय लिए गए हैं। हर घर में नल योजना दरअसल देश को आत्मनिर्भर बनाने की योजनाओं में से एक है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने इस बजट के जरिए देश को विकास की दिशा में एक कदम और आगे बढ़ा दिया है। वहीं दूसरी ओर कॉन्फिडेंस पेट्रोलियम इंडिया लिमिटेड के अध्यक्ष एवं प्रबंध निदेशक नितिन खारा ने कहा कि ये एक सुधारात्मक बजट है जो विकास को बढ़ावा देने और कोविड 19 महामारी से प्रभावित उद्योगों की सहायता करने के लिए सरकार की प्रतिबद्धता को दर्शाता है। फाइनेंस ब्रोकर महेंद्र एम कटारिया ने कहा कि ये बजट एक संतुलित, कल्याणकारी, विकासशील और आधुनिक बजट है जो प्रगतिशील अर्थव्यवस्था में सुधार के साथ साथ सबका विकास हासिल करने में सक्षम है। सरकार की सकारात्मक सोच और आने वाले वर्षों में अमल लाई जा रही योजनाएं आत्मनिर्भर भारत मिशन में सफलता प्राप्त करने हेतु महत्वपूर्ण कदम है।
केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कहा कि हमारे सशस्त्र नेताओं के वीर जवानों और अफसरों की वजह से ही देश की सीमाएँ सुरक्षित है। हम सीमा पर लड़ रहे स्वतंत्रता सेनानियों के त्याग और बलिदान को कभी नहीं भूल सकते। गडकरी नागपुर महानगर पालिका को वस्त्र निगम द्वारा बजेरिया परिसर में गांधी सागर तालाब के पास आवंटित जमीन पर मनपा द्वारा बनाए जा रहे वंदे मातरम उद्यान के भूमि पूजन समारोह के अवसर पर भाषण दे रहे थे। इस कार्यक्रम में परमवीर चक्र विजेता सूबेदार मेजर योगेंद्र सिंह यादव, महापौर दयाशंकर तिवारी, स्थायी समिति के अध्यक्ष प्रकाश भोयर, विधायक प्रवीण दटके, चंद्रशेखर बावनकुले, संजय बालपांडे, भाजपा नेता चंद्रकांत पाटिल आदि मान्यवर उपस्थित थे। इस अवसर पर गडकरी ने कहा कि ये उद्यान इस क्षेत्र के नागरिकों को ताज़ा ऑक्सीजन प्रदान करेंगे। इस घनी आबादी वाले क्षेत्र में पार्क की बहुत जरूरत थी। मैंने अनुभव किया है कि हमारे वीर जवान सीमा पर बेहद विपरीत परिस्थितियों में लड़ते हैं। कार्यक्रम में गडकरी ने महापौर दयाशंकर तिवारी के काम की तारीफ करते हुए कहा कि नए नेताओं में विकास का जुनून होना चाहिए। उन्होंने ये भी बताया कि महापौर तिवारी के सहयोग के बिना परियोजना का पूरा करना मुश्किल था। Nagpur शहर में प्रमुख सड़कों सहित रिंग रोड, आंतरिक सड़कों की सफाई के लिए नागपुर महानगर पालिका में मैकेनिकल रोड स्वीपिंग मशीन उपलब्ध कराई गई है। केंद्र सरकार के राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम के तहत नागपुर महानगर पालिका को दो मशीनें उपलब्ध कराई गई है। इन दोनों मशीनों का गुरुवार की रात को वैरायटी चौक पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की प्रतिमा के सामने महापौर दयाशंकर तिवारी ने लोकार्पण किया। इस अवसर पर उप महापौर मनीषा धावड़े, सत्तारूढ़ दल के नेता अविनाश ठाकरे, नेता प्रतिपक्ष तानाजी वनवे, अपर आयुक्त राम जोशी, चिकित्सा स्वास्थ्य समिति के सभापति महेश संजय महाजन, धर्मपेट जोन के सभापति सुनील हिरनवार, वरिष्ठ पार्षद सुनील अग्रवाल, वरिष्ठ पार्षद प्रगति पाटिल, वर्षा ठाकरे, पार्षद रूपा रॉय, डॉक्टर परिणीता फुके, उज्ज्वला शर्मा, सहायक आयुक्त प्रकाश वराडे, अपशिष्ट प्रबंधन विभाग के नोडल अधिकारी डॉक्टर गजेंद्र महल्ले उपस्थित थे। महापौर दयाशंकर तिवारी ने दोनों मशीनों की पूजा कर उनके चालकों का अभिवादन किया। Nagpur शहर में सड़क की सफाई के मामले में मैकेनिकल रोड स्वीपिंग मशीन एक बड़ा कदम है। शहर की कई सड़कों पर डिवाइडर के किनारे गंदगी और मलबा जमा हो जाता है, जिससे नागरिकों को आवागमन में काफी दिक्कतें होती है। कोरोना महामारी के मद्देनजर रोजगार प्राप्त करने में आ रही परेशानी के दौर में महावितरण के नागपुर परिमंडल ने सामाजिक प्रतिबद्धता का निर्वाह करते हुए 201 बेरोजगार इंजीनियरों को 10 करोड़ रुपए के कार्यों का आवंटन कर उन्हें बड़ी राहत प्रदान की है। विद्युत अभियांत्रिकी में पदवी अथवा डिप्लोमा धारक बेरोजगार अभियंताओं को महावितरण की ओर से 10 लाख रुपए तक के काम बिना किसी प्रतियोगिता के सीधे लॉटरी पद्धति से दिए जाते हैं। ऊर्जा मंत्री डॉक्टर नितिन राउत की पहल पर महावितरण को जिला विकास निधि से राशि उपलब्ध हुई है और उनके निर्देश पर नागपुर परिमंडल में बेरोजगार अभियंताओं को लॉटरी पद्धति से कार्य का वितरण किया गया है।
Nagpur परिक्षेत्र के प्रादेशिक संचालक सुहास रंगारी व Nagpur परिमंडल के मुख्य अभियंता दिलीप दोड़के के मार्गदर्शन में लॉटरी निकाली गई। Nagpur शहर मंडल कार्यालय की ओर से बेरोजगार अभियंताओं को कार्यों का वितरण करते समय अधीक्षक अभियंता अमित परांजपे, सिविल लाइंस विभाग के कार्यकारी अभियंता राजेश घाटोले, गांधीबाग विभाग के कार्यकारी अभियंता राहुल जीवतोड़े, बुटीबोरी विभाग के कार्यकारी अभियंता प्रफुल्ल लांडे, महाल विभाग के कार्यकारी अभियंता समीर टेकाड़े, कार्यकारी अभियंता प्रशासन विनोद सोनकुसरे तथा उप कार्यकारी अभियंता अभिजीत सूर्यवंशी उपस्थित थे। Nagpur सुधार प्रन्यास के अंतर्गत रामेश्वरी परिसर में आने वाले खसरा क्रमांक इक्यावन बाय एक, इक्यावन बाय दो, मौजा बाबुलखेड़ा, काशीनगर स्थित सैकड़ों भूखंड धारक कई वर्षों से अपने प्लॉट के नियमितीकरण की मांग कर रहे हैं। हाईकोर्ट ने उक्त भूखंडों का नियमितीकरण दो महीने में करने के आदेश दिए थे, लेकिन Nagpur सुधार प्रन्यास के अधिकारियों ने न्यायालय के निर्देश की अवहेलना की है। विगत आठ महीनों से इस मामले को जानबूझकर प्रलंबित रखा जा रहा है। इसके लिए जिम्मेदार अधिकारियों पर कार्रवाई कर तमाम प्लॉट्स का नियमितीकरण तत्काल करने की मांग भारतीय जनता युवा मोर्चा के उपाध्यक्ष भूपेंद्र उर्फ गोलू बोरकर ने Nagpur सुधार प्रन्यास के सभापति मनोज कुमार सूर्यवंशी को एक ज्ञापन सौंप कर की है। इस अवसर पर डॉक्टर मधुकर मून, सुमित मानकर, यश चौधरी, अमित ठाकुर, पंकज जोशी आदि उपस्थित थे। बोरकर ने कहा कि यदि इस समस्या का जल्द समाधान नहीं किया गया तो भाजयुमो द्वारा तीव्र आंदोलन किया जाएगा। भूपेंद्र उर्फ गोलू बोरकर के नेतृत्व में दिए गए निवेदन में बताया गया कि किस तरह खसरा क्रमांक इक्यावन बाय एक, इक्यावन बाय दो मौजा बाबुलखेड़ा काशीनगर के सैकड़ों भूखंड धारक अपने तमाम प्लॉट्स को नियमित करने की मांग कर रहे हैं। सावनेर शहर में 123 करोड़ 26 लाख रुपए खर्च कर तैयार किए जा रहे सरकारी विश्राम गृह, एक करोड़ नौ लाख रुपए की लागत से बनाए जा रहे पीडब्ल्यूडी के उपविभागीय कार्यालय, राजस्व विभाग के अधिकारी व कर्मचारियों के निवास स्थान, 10 बिस्तरों वाले ट्रॉमा केयर सेंटर और सावनेर नगर परिषद अंतर्गत बगीचा विकास कार्यक्रम व सड़क विकास तथा ड्रेनेज वाटर प्रबंधन के अंतर्गत विविध विकास कार्यों का भूमि पूजन राज्य के पशु संवर्धन, दुग्ध व्यवसाय विकास, खेल एवं युवक कल्याण मंत्री सुनील केदार ने किया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए मंत्री सुनील केदार ने कहा है कि इन विकास कार्यों से निश्चित तौर पर सावनेर शहर के सौंदर्य में चार चांद लगेंगे। उनके साथ ही नागरिकों को आवागमन के लिए स्वच्छ और सुंदर सड़कें उपलब्ध होगी। केदार ने कहा कि राजस्व विभाग के अधिकारी व कर्मचारी कई दिनों से आवास की समस्या से जूझ रहे हैं। उन्होंने कहा कि सरकारी विश्राम गृह के नए भवन का लाभ यहां आने वाले अधिकारियों, पदाधिकारियों व जनप्रतिनिधियों को मिलेगा। सावनेर में कुशल खिलाड़ियों और कोचेस को सम्मानित करने के लिए एक समारोह आयोजित किया गया था। महाबैंक ग्रामीण स्वयं रोजगार प्रशिक्षण संस्थान आरसेटी Nagpur एवं Nagpur मध्यवर्ती कारागृह के संयुक्त तत्वावधान में कारागृह की महिला कैदियों के सुधार एवं पुनर्वास के उद्देश्य से उन्हें कौशल विकास हेतु व्यावसायिक कागज की थैलियां, लिफाफा एवं फाइल बनाने का प्रशिक्षण दिया गया।
इस प्रशिक्षण कार्यक्रम का समापन अरुण कबाड़े, महाप्रबंधक बैंक ऑफ महाराष्ट्र, केंद्रीय कार्यालय पुणे, वैभव काले, क्षेत्रीय प्रबंधक bank of Maharashtra Nagpur zone, Anup Kumar Kumre, कारागृह अधीक्षक मध्यवर्ती कारागृह Nagpur और आरसेटी संचालक संतोष रामगिरवार की उपस्थिति में हुआ। इस दौरान अरुण कबाड़े ने प्रशिक्षण में सहभागी प्रशिक्षणार्थियों को संबोधित करते हुए इस प्रशिक्षण का लाभ स्वरोजगार के लिए लेने का आह्वान किया। महाबैंक के क्षेत्रीय प्रबंधक काले ने उपस्थित श्रोताओं को संबोधित करते हुए कहा कि प्लास्टिक की थैलियों का उपयोग कुदरत और सभी सजीव के लिए हानिकारक है। ऐसे में इस व्यवसाय को गति देना आने वाले भविष्य के लिए अत्यंत आवश्यक है। अपने प्रस्ताविक भाषण में संस्था के संचालक संतोष रामगिरवार ने आरसेटी Nagpur द्वारा चलाए जा रहे विभिन्न उपक्रमों की जानकारी दी। साथ ही प्रशिक्षणार्थियों को संदेश दिया कि वे स्वरोजगार एवं उद्योजकता के मार्ग का अवलंब अपनाएं और नए सिरे से अपनी जिंदगी की शुरुआत करें। हाल ही में एन श्री कुमार ने दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के प्रधान मुख्य वाणिज्य प्रबंधक का पदभार ग्रहण किया। एन श्री कुमार भारतीय रेलवे यातायात सेवा के उन्नीस सौ नवासी बैच के पास आउट एवं वरिष्ठ अधिकारी हैं। उन्होंने इसके पहले दक्षिण रेलवे चेन्नई के मुख्य माल परिवहन प्रबंधक, मुख्य परिवहन योजना प्रबंधक और मुख्य महाप्रबंधक जैसे पदों पर कार्य किया और रेलवे प्रशासन को नागरिकों को बेहतर सुविधाएं उपलब्ध कराने में मदद की। उन्होंने अपना करियर 1990 में शुरू किया और विगत 32 वर्षों से रेलवे के परिचालन, वाणिज्य विभाग, प्लानिंग एंड विजिलेंस जैसे विभिन्न महत्वपूर्ण क्षेत्रों में योगदान दिया। उन्होंने रेल परिवहन से संबंधित उच्च स्तरीय प्रशिक्षण जर्मनी से प्राप्त की है। Nagpur महानगर पालिका के उपद्रव खोजी दल ने शुक्रवार को चार प्रतिष्ठानों के खिलाफ कार्रवाई की और पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया। उपद्रव खोजी दल ने धंतोली जोन के अंतर्गत गणेशपेठ स्थित एम्प्रेस मॉल के खिलाफ कोविड नियमों का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की और दस हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया। इसी तरह लकड़गंज जोन के अंतर्गत डिप्टी सिग्नल स्थित कुणाल मेघानी और बबलू किराना के खिलाफ कोविड प्रोटोकॉल का उल्लंघन करने पर कार्रवाई की गई और दस हजार रुपए का जुर्माना वसूल किया गया। मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी के निर्देशानुसार और एनडीएस प्रमुख वीरसेन तांबे के मार्गदर्शन में ये तमाम कार्रवाई की गई।
तो nagpur_HULCHAL में आज इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS। नमस्कार।